हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? क्लास ट्वेल्थ Accountancy के Cash Flow Statement के थर्ड लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। लास्ट लेक्चर में हमने Cash Flow Statement का प्रैक्टिकल पोर्शन स्टार्ट किया था और मैंने आप लोगों को net profit before tax and extraordinary items निकालना सिखाया था और उसके कुछ क्वेश्चंस भी कराए थे। मैं आशा करता हूँ अब तक के वीडियो लेक्चर्स आपने देख लिए होंगे। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि पहले आप पुराने लेक्चर जरूर देख लीजिएगा। आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग सीखेंगे कि net profit before tax and extraordinary item से operating profit before working capital changes कैसे निकाला जाता है। बिफोर मैं अपने वीडियो को शुरू करूँ, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको मेरी वीडियोस हेल्पफुल लगती हैं और आप मेरे को सपोर्ट करना चाहते हैं तो प्लीज मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए बिना, बिना किसी देरी के हम अपने लेक्चर्स को शुरू करते हैं। तो मैं आप लोगों को वापस से Cash Flow Statement के इस फॉर्मेट में लेके आ चुका हूँ। आपको अगर ये डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगा, वहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो हमने लास्ट लेक्चर में भी इस फॉर्मेट को देखा था ऊपर ऊपर से, तो मैं वापस यहीं से शुरुआत कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले ये निकालना सीख लिया था लास्ट लेक्चर में। अब हमें यहाँ से लेके आना है यहाँ तक, यानी operating profit before working capital changes यहाँ तक हमको आना है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक आने के लिए हमको कुछ एडजस्टमेंट्स करनी होती है, वही एडजस्टमेंट्स हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। तो यहाँ पे बहुत ही सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड एडजस्टमेंट्स करनी होती है और इस एडजस्टमेंट का भी लॉजिक है। हम लोग net profit before tax and extraordinary item से आते हैं, operating profit before working capital changes. यहाँ से यहाँ तक आने के लिए हमको बेसिकली कुछ नहीं करना होता, सिर्फ नॉन कैश आइटम्स और नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स की एडजस्टमेंट करनी होती है। नॉन कैश आइटम की एडजस्टमेंट क्यों करते हैं? क्योंकि हम लोग यहाँ Cash Flow Statement बना रहे हैं, है ना। तो हम लोग यहाँ पे सिर्फ कैश की फ्लो की बात कर रहे हैं। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में कुछ ऐसे आइटम हो सकते हैं, कुछ ऐसे ट्रांजैक्शंस हो सकती हैं जो बेसिकली नॉन कैश हो, जहाँ पे कैश का कोई फ्लो ना होता हो। जैसे कि मैंने फर्स्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया था आप लोगों के साथ कि कुछ नॉन कैश आइटम होती है जिसको हमें Cash Flow Statement में नहीं लेना होता, जिसका बेस्ट एग्जांपल हो गया डेप्रीसिएशन, है ना, या फिर इनटेंजिबल एसेट्स एमोर्टाइज। ये नॉन कैश आइटम होते हैं, लेकिन फिर भी ये स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में आते हैं। डेप्रीसिएशन का खर्चा आप स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में लेते हो, यानी जो हम नेट प्रॉफिट लेके चल रहे हैं इसमें से नॉन कैश एक्सपेंसेस या नॉन कैश आइटम्स का भी कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट हो रखा है। फॉर एग्जाम्पल डेप्रिसिएशन इसमें से माइनस हो रखा है, लेकिन डेप्रिसिएशन एक नॉन कैश आइटम होता है, इसलिए हमको इसको इग्नोर करना होता है, इसको एड बैक करके चलना होता है। तो इस प्रकार से हमें नॉन कैश जो भी आइटम होते हैं उसका ट्रीटमेंट करके चलना होता है। सिमिलरली आपके स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में कुछ ऐसे आइटम आ सकते हैं जो ऑपरेटिंग आइटम, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज से रिलेट नहीं करते। For example interest on loan, for example interest on loan, तो इंटरेस्ट ऑन लोन एक खर्चा होता है, फाइनेंस कॉस्ट का पार्ट होता है। तो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में आपने वो फाइनेंस कॉस्ट में इंक्लूड करके प्रॉफिट में से माइनस कर रखा होगा, लेकिन क्योंकि ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट नहीं है, ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट है, इसलिए आप इसको यहाँ पे नहीं लोगे। तो जो खर्चा आपने पीएनएल में माइनस कर रखा है उसको आपको यहाँ पे एड बैक करके चलना होगा। सिमिलरली कुछ इनकम हो सकती है, फॉर एग्जाम्पल इंटरेस्ट इनकम या डिविडेंड इनकम, ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट नहीं होती, लेकिन ये स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में आपने इनकम में इंक्लूड करके रखी होगी। तो क्योंकि ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट नहीं है, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, आपको जो भी प्रॉफिट आप स्टार्टिंग पॉइंट लेके चल रहे हो उसमें से इस इनकम को माइनस करके चलना होगा। रीजन बीइंग इसका ट्रीटमेंट आप इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में करोगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो होती हैं आपको करके चलनी होती है। तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड एडजस्टमेंट होती है। आपको बेसिकली क्या करना है, जो भी नॉन कैश और नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स है उसको ऐड करना है। फॉर एग्जाम्पल डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन का खर्चा आप लोगों ने स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल में कर रखा होगा माइनस, तो उसको यहाँ पे ऐड बैक कर देना है। सिमिलरली इंटेंजिबल एसेट्स जैसे गुडविल, पेटेंट्स, ट्रेडमार्क्स, ट्रेडमार्क्स अगर एमोर्टाइज्ड हो रखे हैं तो ये भी खर्चा ले रखा होगा आपने पीएनएल में, तो इसको भी आपको ऐड बैक करना है। Interest on bank overdraft overdraft and cash credit, ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट होता है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी का नहीं होता, इसलिए ये भी ऐड बैक करना है। Similarly interest on borrowings, interest on loans वगैरह, ये भी फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट होता है, तो ये भी आपको ऐड बैक करना है। Loss on sale of fixed assets, तो सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स आप हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि एक इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट होता है, तो उस पर जो भी लॉस हो रहा है वो एक नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, तो इसको भी हमको ऐड बैक करना होता है। सिमिलरली कुछ ऐसी नॉन कैश और नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स हो सकती हैं जो आपको माइनस भी करनी है, जैसे इंटरेस्ट इनकम मैंने आपको बोला ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, यानी नॉन ऑपरेटिंग इनकम है, तो इसको आपको माइनस करना है। डिविडेंड इनकम, ये भी नॉन ऑपरेटिंग इनकम है, ये भी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, लेकिन पीएनएल में आपने प्रॉफिट में ऐड कर रखा होगा इसको, तो इसको आपको माइनस करके चलना है। रेंटल इनकम भी नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, तो ये भी आपको माइनस करना है। और सिमिलरली गेन या profit on sale of fixed assets या फिर इन्वेस्टमेंट्स भी हो सकता है यहाँ पे, है ना, इन्वेस्टमेंट्स भी हो सकता है, loss on sale of investments भी आ सकता है यहाँ पे, या similarly gain on sale of investments भी आ सकता है, ठीक है। तो ये आप लोग ये भी याद रखना, ये आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट होता है। तो अगर कोई फिक्स्ड एसेट सेल करने से या इन्वेस्टमेंट सेल करने से कोई प्रॉफिट हुआ है तो वो आपका नॉन ऑपरेटिंग इनकम है या नॉन ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, तो वो आपको यहाँ पे माइनस करके चलना है। तो ये सारी एडजस्टमेंट्स करने के बाद फाइनल आपका जो आंसर आ जाएगा उसको ही हम बोल देते हैं क्या, operating profit before working capital changes. बस इतना सा सिंपल सा आपको काम करना होता है। अब एक चीज मुझे आप लोगों के साथ डिस्कस करनी है, क्योंकि यहाँ पे डेप्रिसिएशन की बात हुई है तो डेप्रिसिएशन से रिलेटेड मैं आपके साथ कुछ एक्स्ट्रा डिस्कशन करना चाहता हूँ। तो बस एक वो डिस्कशन मैं आपके साथ करूँगा, फिर आपके किताब के दो क्वेश्चन करेंगे और हमारा ये टॉपिक भी क्लोज हो जाएगा। तो मैं फटाफट से आपके साथ ये डेप्रिसिएशन का डिस्कशन करता हूँ। तो जब हम डेप्रिसिएशन की बात करते हैं तो हमको फिक्स्ड एसेट अकाउंट बनाना आना चाहिए, जो आप क्लास इलेवेंथ में बेसिकली बनाया करते थे, क्योंकि डेप्रिसिएशन आपका फिक्स्ड एसेट से रिलेट करता है। तो हो सकता है आपको डेप्रिसिएशन के एडजस्टमेंट में फिक्स्ड एसेट अकाउंट बनाना की आवश्यकता पड़ जाए। तो क्योंकि ये इंटरलिंक्ड चीज है, फिक्स्ड एसेट का सेल परचेज आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आता है, लेकिन उस पर जो डेप्रिसिएशन होता है वो आपको ऑपरेटिंग एक्टिविटी में एड बैक करना होता है। तो ये सारी इंटरलिंक चीजें हैं, इसलिए मैं यही आपके साथ डिस्कशन करके रख रहा हूँ। तो जब हम फिक्स्ड एसेट अकाउंट बनाने की बात करते हैं तो क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ा था, यहाँ पे दो केसेस हो सकते हैं। या तो हो सकता है हमारा बिजनेस जो है फिक्स्ड एसेट को at cost, sorry at written down value लेके चल रहा है, यानी in other words, in simple words मैं बोल सकता हूं यहाँ पे कोई भी प्रकार का <clears throat> no accumulated debt account is maintain, कोई भी एक्यूमुलेटेड डेप डेप्रिसिएशन अकाउंट या फिर प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट नहीं मेंटेन होता, यानी फिक्स्ड एसेट हमारा रिटर्न डाउन वैल्यू पे आता है। तो फिक्स्ड एसेट अकाउंट कैसे बनता है, तो उसकी शक्ल कुछ ऐसे दिखती है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि जो भी नोट्स वगैरह मैंने लिखे हुए हैं, ये नोट्स आप अपने हाथ से अपने पास जरूर लिख लीजिएगा। मेरे पास बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट आती है, मैं एक बस एक पॉइंट आपसे आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। मेरे पास बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट आती है कि नोट्स हमारे साथ पीडीएफ में शेयर कर दो। प्लीज मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, अभी आप लोग क्लास ट्वेल्थ में हो, आप लोगों की मेहनत करने के दिन है, तो प्लीज ऐसे शॉर्टकट्स का आप मत ढूंढिए, अभी बहुत टाइम है, बहुत ज्यादा ऐसे कोई ऐसे मैंने बहुत लेंदी नोट्स नहीं बना रखे, बहुत शॉर्ट नोट्स हैं, hardly it will take ten minutes note down. अगर आप फटाफट नोट करोगे तो दस से पंद्रह मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे नोट डाउन करने में। तो ये शॉर्टकट ढूंढना बंद कर दो कि भैया हमको नोट सारे बने बनाए पीडीएफ में मिल जाए, ऐसा हो जाए। अपने हाथ से नोट्स लिखो, ट्रस्ट मी, जब अपने हाथ से लिखे हुए नोट्स को आप अपने आप पढ़ोगे तो आपको बहुत ज्यादा अच्छा फील होगा, आपको बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट फील होगा। ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, ऐसी जबरदस्ती नहीं बोल रहा। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, ऑल्दो आपके पास ऑप्शन है कि आप वीडियो पॉज करके इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, मैं फिर भी मैं आप, आप लोगों को स्ट्रांगली एडवाइस करूँगा कि जो भी नोट्स वगैरह है इसको आप हाथ से नोट करो।
Cash flow statement का पूरा फॉर्मेट वगैरह मैंने आपको ऑलरेडी पीडीएफ में दे दिया है। इसके अलावा छोटी छोटी चीजें जो भी मैं नोट करता हूँ, ये मैं बहुत ज्यादा नहीं होती, बहुत बहुत ज्यादा बल्कि नोट्स नहीं है इस चैप्टर में, तो आप इसको अपने हाथ से नोट कर सकते हो, बहुत टाइम है आपके पास। तो प्लीज इस तरह के शॉर्टकट ढूंढना आप छोड़ दो। मैं सिर्फ अकाउंट्स के लिए नहीं बात कर रहा, जो भी आप ऑल सब्जेक्ट्स पढ़ते हो, स्पेशली क्लास ट्वेल्थ में आपको मेहनत करनी है, ये अभी आपका एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने का टाइम है। या आप जितनी मेहनत अभी कर लोगे आप ही को उसका फल मिलने वाला है। तो stop looking for shortcuts and अगर जरूरत पड़ती है तो थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम और एक्स्ट्रा एफर्ट्स दे दो। अभी कोई बात नहीं, एक दो महीने की बात है, फिर आप अपना आराम से रिलैक्स कर सकते हो। तो ये मैं आप लोगों से एक बार बोलना चाह रहा था, क्योंकि मेरे पास कई बार बच्चों के मैसेजेस और कमेंट्स आते हैं कि सर हमें नोट्स पीडीएफ में दे दो, ये कर दो, वो कर दो। तो please don't look for such shortcuts, ठीक है। I hope आप इसको सही स्पिरिट में लोगे, जिस स्पिरिट में आपको ये मैं दे, ये मैसेज देना चाह रहा हूं, आप इसी स्पिरिट में इस मैसेज को लोगे, ठीक है। चलो बैक टू my topic. तो फिक्स्ड एसेट अगर आपका रिटर्न डाउन वैल्यू पे मेंटेन हो रहा है तो आपका अकाउंट कैसे बनता है, तो ध्यान से देखना। फिक्स्ड एसेट अकाउंट की शक्ल कुछ ऐसी दिखती है। तो एसेट अकाउंट है तो ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस इस प्रकार से इधर आ जाते हैं। फिर अगर साल के दौरान कुछ परचेज करी हमने तो परचेज यहाँ पे आ जाती है टू बैंक करके। पूरा क्लास इलेवेंथ में जो आपने पढ़ा था डिट्टो सेम वही है, कुछ भी नया नहीं है यहाँ पे। अगर आपने कुछ सेल करी कोई फिक्स्ड एसेट की तो बाय बैंक करके सेल यहाँ पे आ जाती है। उसके बाद जो भी अगर लॉस हुआ on sale of fixed asset तो वो इधर आ जाएगा। अगर गेन हुआ on sale of fixed asset तो वो इधर आ जाएगा। और जो पूरी डेप्रीसिएशन है, डेप्रीसिएशन इधर आ जाएगी। तो इस प्रकार से आपका फिक्स्ड एसेट अकाउंट बनता है। अब ये तो आपकी क्लास इलेवेंथ वाली अकाउंट हो गई, तो ये शक्ल तो आपको I believe familiar होगी, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ पे कुछ नया नहीं है। अब हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं Cash Flow Statement, तो हमको सीखना है कि इस फिक्स्ड एसेट अकाउंट में जो जो भी चीजें आई इसको हमको Cash Flow Statement में कैसे कैसे और कहाँ कहाँ लेके जाना है। तो मैंने क्या किया है, मैंने हर जो इंपॉर्टेंट आइटम है जो आपको Cash Flow Statement में डील करनी है उसको नंबर कर दिया है। जैसे ये वन कर दिया, ये टू कर दिया और थ्री कर दिया, और नीचे मैंने इसका रेफरेंस दे दिया हर नंबर वाइज कि इस आइटम का हमें Cash Flow Statement में क्या करना है, इस आइटम का हमें Cash Flow Statement में क्या करना है, सो ऑन। तो एक बार फटाफट से इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बोला जो gain on sale of fixed asset है, यानी नंबर वन, तो इसको मैंने क्या बोला, it is deducted from net profit before tax and extraordinary item to calculate operating profit before working capital changes as it is a non operating income. तो वही ऊपर जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया, मैं दोबारा दिखा देता हूं।
तो यहाँ पे जो हम gain on sale of fixed assets या इन्वेस्टमेंट्स होती है, यहाँ पे हम लोग माइनस कर देते हैं। तो यही काम आपको करना होता है इसका। सिमिलरली सेकंड नंबर पे देखते क्या लिखा मैंने, loss on sale of fixed asset, तो डिट्टो सेम, ये एक नॉन ऑपरेटिंग लॉस है, तो ये हमें क्या करना होगा, it will be added to net profit before tax and extraordinary item to calculate operating profit before working capital changes, as again it is a non operating expense. ठीक है, तो ये तो सिंपल हो गया, तो ये भी आपका वहाँ पे एड बैक हो जाएगा, तो जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया। अब थर्ड में मैंने आपको क्या दिखाया, डेप्रीसिएशन। थर्ड में हमने बोला डेप्रीसिएशन, तो डेप्रीसिएशन एक नॉन कैश आइटम है, एक नॉन कैश एक्सपेंस है, तो इसको भी हम लोग क्या करेंगे, it will be added to net profit before tax and extraordinary item to calculate operating profit before working capital changes as it is a non cash expense. ठीक है, क्योंकि एक नॉन कैश एक्सपेंस होता है इसलिए हम इसको एड बैक कर देते हैं to net profit before tax and extraordinary item, जिस जब हम कैलकुलेट कर रहे होते हैं operating profit before working capital changes. तो ये तीन आइटम हो गए आपके जो हमने ऑलरेडी अपने फॉर्मेट पे देख लिए। अब फोर्थ आइटम में क्या है, टू बैंक, यानी जो अगर परचेज करा कैश में, तो परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट एक इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, ऑलरेडी आप लोगों को पता है। तो इसको हम क्या करेंगे, हम इसको इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के अंदर दिखाएँगे और परचेज कर रहे हैं, हमारा कैश का आउटफ्लो हो रहा है, तो वहाँ पे हम इसको आउटफ्लो दिखाएँगे। तो यही मैंने लिखा, देखो यहाँ पे, it is shown as outflow under cash flow from investing activity. Similarly जब हमने फिक्स्ड एसेट सेल किया तो हमें जो कैश मिला, तो जो हमने बाय बैंक में यहाँ पे लिख रखा है, तो ये क्या है, सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट भी एक इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, तो जो कैश रिसीव हुआ इस पे हमें, तो ये भी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आ जाएगा। और यहाँ पे क्योंकि ये एक इनफ्लो है तो हम इसको cash flow from investing activity में एज इनफ्लो दिखा देंगे। तो ये पूरा इंटरलिंक था, इसलिए मैंने एक साथ यहीं पे दिखा दिया, ताकि जब आप अपने आप से पढ़ो और रिवाइज करो तो आपको एक ही जगह पे सारी चीजें दिख जाए और आपको सारी चीजें कनेक्ट हो जाए। क्योंकि Cash Flow Statement जब एक्चुअली एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, वहाँ पे कोई इंडिविजुअल क्वेश्चन नहीं आने वाला, एग्जाम में नहीं आने वाला आपको कि operating profit before working capital changes दिखा दो या फिर सिर्फ cash flow from investing activity बनाओ। आपको पूरा क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको पूरा Cash Flow Statement बनाना होगा, तो वहाँ पे आपको सारी चीजें लिंक करना आना पड़ेगा, तभी आप पूरा Cash Flow Statement बना पाओगे, तो उसमें आपको ये हेल्प करेगा। तो ये तो मैंने केस नंबर वन डिस्कस किया, अगर fixed asset written down value पे मेंटेन हो रहा है। व्हाट इफ सेकंड केस हो रहा हो जहाँ पे हम लोग एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट या फिर provision for depreciation account maintain कर रहे हो और फिक्स्ड एसेट को एट ओरिजिनल कॉस्ट दिखा रहे हो, यानी केस नंबर टू। तो यहाँ पे कैसे अकाउंट बनता था, तो पहले तो क्लास इलेवेंथ की बात करते हैं। हम लोग एक फिक्स्ड एसेट अकाउंट बनाते थे जो एट कॉस्ट मेंटेन होता था। तो फिक्स्ड एसेट अकाउंट होता तो आपका अल्टीमेटली एसेट अकाउंट है, तो ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस तो ऐसे आ गया to balance BD and by balance CD करके। ओके, अगेन सेल परचेज हो रही है, अगर परचेज हो रही है तो इधर आ गई, सेल हो रही है तो इधर आ गई, तो सेम हो गया। यहाँ पे डिफरेंस क्या होता था, यहाँ पे हम एक काम करते थे, जो एसेट सेल हो रहा होता था, जो एसेट सेल होता था, जो एसेट बिक जाता था, उसका एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन हम यहाँ पे डालते थे। हर साल डेप्रिसिएशन हम लोग फिक्स्ड एसेट में से कम नहीं करते थे, हम लोग सिर्फ जब एसेट सेल होता था तब उस पर जो भी ओवर द ईयर जितना भी एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन इकट्ठा हो गया होता था उसको हम लोग फिर अल्टीमेटली यहाँ पे लेके आते थे बाय एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट, और इसको कोरेस्पॉन्डिंगली एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट एक मेंटेन करते थे, उसको हम लोग यहाँ पे दिखा देते थे, तो इसकी क्रॉस पोस्टिंग कर लेते थे। तो ये भी क्लास इलेवेंथ में करते थे। तो एक बार आप इस फॉर्मेट को बना के एक बार इसको पढ़ लेना था ताकि आपको याद आ जाए कि ये क्या होता था। फिर जो भी लॉस या गेन हो रहा होता था on sale of fixed asset, उसको हम लोग जैसे कि ऊपर आपने केस नंबर वन में सीखा, सेम वे में हम इसको यहाँ पे ले लेते थे। ये तो आपका सेम हो गया। अब सवाल उठा हमारा एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट कैसे मेंटेन होता था। तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट बेसिकली ये क्या है, एक लाइबिलिटी है कंपनी के लिए, एक प्रकार से लाइबिलिटी है provision for depreciation depreciation account या एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली इस एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन से मेरी एसेट की वैल्यू कम हो जाने वाली है, इसलिए एक प्रकार से बिजनेस के लिए लाइबिलिटी हो जाती है। तो इसका ओपनिंग बैलेंस यहाँ आ जाएगा और क्लोजिंग बैलेंस यहाँ नहीं आएगा, ये लिखने में गलती हो गई है, इसको मैं ठीक कर देता हूँ। क्लोजिंग बैलेंस इधर आ जाएगा टू बैलेंस सीडी करके। ये आपको सब क्वेश्चन में गिवन होगा, अगर आपको बनाना होगा everything opening closing balance at least will be given in the question. फिर यहाँ तो वही चीज आ गई, अगर जो भी एसेट आपने बेचा फिक्स टू, उसको हमने यहाँ पे खत्म कर दिया, तो to fixed asset account basically accumulated depreciation on fixed asset sold, तो ये हमने कर दिया। और यहाँ पे आ जाता है आपका पूरे साल का डेप्रिसिएशन अकाउंट, डेप्रिसिएशन जो पीएनएल में जाता है। तो अल्टीमेटली आपको Cash Flow Statement में इसकी ट्रीटमेंट कैसे करनी है, बिल्कुल सेम वे में जैसे आपने केस वन में करी, नंबरिंग सेम है। देखो गेन, इसका रेफरेंस सारा आपको ऊपर से ही देखना है, ठीक है, इसका सारे नंबरिंग का रेफरेंस ऊपर से देखना है, सेम रेफरेंस है। तो गेन क्या हो गया फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। Gain on sale of fixed asset minus हो जाएगा for the for calculation of operating profit before working capital changes. Similarly loss on sale ये ऐड हो जाएगा for calculation of operating profit before working capital changes. फिर थर्ड नंबर पे क्या है, साल का डेप्रिसिएशन है, एक नॉन कैश आइटम है, ये भी ऐड हो जाएगा for the calculation of operating profit before working capital changes. फिर लास्ट आपका फोर्थ एंड फिफ्थ आता है बेसिकली सेल एंड परचेज। तो फोर्थ में आ रहा है परचेज, तो जो कैश पे किया for purchase of fixed asset, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, तो उसमें ये आउटफ्लो, आउटफ्लो की तरह दिखा दोगे। और जो भी कैश मिला from sale of fixed asset, ये ये भी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, ये भी इनफ्लो है, तो आप इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में इसको इनफ्लो में दिखा दोगे। तो बिल्कुल सेम नंबरिंग सेम, यहाँ पे जो नंबरिंग है सेम है, सेम ट्रीटमेंट है, सिर्फ यहाँ पे फर्क है कि दो अकाउंट्स बन रहे हैं, सारी चीजों को हम दो अकाउंट्स में दिखा रहे हैं, तो बस इतना फर्क है, अंदर की आइटम की ट्रीटमेंट बिल्कुल सेम है।
ठीक है। तो ये आप लोगों को पहले क्लियर हो जाना चाहिए, तब आप पूरा अपना काम कर पाओगे। इंटरलिंक था आज के डिस्कशन से थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ पे डिप्रिसिएशन की बात हो रही थी, तो इसलिए मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस कर लिया। बस operating profit before working capital changes निकालने के लिए इतनी चीजों का ज्ञान होना जरूरी है। अब आप लोग अपने किताब के क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो I hope यहाँ तक आपको सारी चीजें समझ आ गई होंगी, सारी चीजें आपने क्लियर, आपको क्लियर होगी होगी, इंपॉर्टेंट चीजें आपने सारी नोट डाउन कर ली होगी। तो अगर आपने यहाँ तक समझ लिया है सब, तो अब आप तैयार हो जाइए, हम किताब के दो क्वेश्चन करेंगे और इस टॉपिक को भी खत्म कर देंगे। तो सबसे पहले हम करेंगे question number 10 on page number 5.95। Question number 10 page number 5.95। आप अपने पास किताब खोल लीजिएगा, मैं क्वेश्चन एक बार आपको यहाँ पे पढ़वा लेता हूँ। चल एक सेकेंड को ठीक कर देते हैं। चलिए question number 10, from the following information calculate operating profit before working capital changes. तो आपको क्या क्या दे रखा है, net profit before tax and extraordinary item, ये आपको कैलकुलेट करके दे रखा है ऑलरेडी, तो आपको करना नहीं है। आपको डिप्रिसिएशन दे दिया, इंटरेस्ट ऑन बोरिंग्स दे दिया, गुडविल अमोर्टाइज्ड दे दिया, loss on sale of furniture यानी फिक्स्ड एसेट दे दिया, premium on redemption of preference share, premium on redemption of preference share. अब आप लोग बोलोगे sir premium on redemption of preference share तो हमें पता ही नहीं क्या होता है, तो इसको आप एक प्रकार, प्रकार से पढ़ सकते हो, premium on redemption of debentures, ये आप लोगों ने पढ़ रखा है, डिबेंचर्स के चैप्टर्स में आपने पढ़ रखा है, ये टर्म सुन रखी है, premium on redemption of debentures. और मैंने ऑलरेडी अपने लेक्चर में क्या बता रखा है कि premium on redemption of debentures क्या होता है। ये आपका बेसिकली एक नॉन करंट लाइबिलिटी होती है, that means ये नॉन पीएनएल आइटम है, इसमें पीएनएल का कोई भी रोल नहीं है, है ना। That means ये इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दे रखी है, यहाँ पे पीएनएल का तो कोई रोल नहीं है, हम तो सिर्फ वही आइटम्स के एडजस्टमेंट कर रहे हैं जो आपके पीएनएल से रिलेट करती है, है ना। इसमें पीएनएल का कोई रोल नहीं है क्योंकि एक तो नॉन करंट लाइबिलिटी होती है, ये बेसिकली बैलेंस शीट में दिखाया जाता है। That means यहाँ पे इसका कोई रोल नहीं है, आपको खाली कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है। तो बस इस बात का आपको ध्यान देना है, सारी चीजों का कनेक्शन बना के चलना है। नेक्स्ट आपको दे रखा है गेन या profit on sale of investments, okay, ये एक नॉन ऑपरेटिंग इनकम हो गई। Interest and dividend received on investment, ये भी एक नॉन ऑपरेटिंग इनकम हो गई। तो बड़ा ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, क्विकली कर लेते हैं। अब क्वेश्चन आप अपने पास देखते रहना। चलो, calculation of operating profit before Working Capital Changes. अब हेयर ऑनवर्ड्स अपने लेक्चर्स में हम लोग इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे टाइम बचाने के लिए। हम बोलेंगे O P B W C C. ठीक है, ध्यान रखना एग्जाम में नहीं यूज करना ऐसा शॉर्ट फॉर्म, सिर्फ अपने लेक्चर्स में हम लोग शॉर्ट फॉर्म यूज करेंगे just to make it time effective. तो देखो इसको आपको कैसे करना है, दो रुपीस की कॉलम बना देना या पर्टिकुलर्स लिख लेना और देखना इसकी प्रेजेंटेशन आप कैसे करोगे। तो बेसिकली जैसे आप प्रेजेंटेशन मोटा मोटा Cash Flow Statement में करोगे वैसे ही मैं मोटा मोटा प्रेजेंटेशन कराने की कोशिश कर रहा हूं। तो कैसे करोगे, स्टार्टिंग पॉइंट होता हमारा net profit before tax and extraordinary item. तो ये तो आपको क्वेश्चन में दे रखा है कितना, four lakh forty seven thousand, तो ये आप बाहर लिख दोगे। फिर हम लोग ऐड करते हैं non cash and non operating items. तो हम लोग क्या क्या ऐड करेंगे इसमें, डेप्रिसिएशन ऐड कर देंगे। तो डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी ये कितनी दे रखी है आपको, एटी फोर थाउजेंड है ना, एटी फोर थाउजेंड। इसके बाद और क्या दे रखा है आपको, इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग्स, ये भी एक नॉन ऑपरेटिंग खर्चा है, इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग्स ये कितना दे रखा है आपको, इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग्स 16,800। फिर और क्या दे रखा है आपको, गुडविल एमोर्टाइज्ड, ये भी एक नॉन कैश खर्चा है, गुडविल एमोर्टाइज्ड ये नॉन कैश खर्चा है, तो ये कितना है, 18,600। Loss on sale of furniture, ये एक नॉन ऑपरेटिंग लॉस है, loss on sale of furniture, तो इसको हम लोग ऐड कर देंगे, कितना है, 18,000। फिर प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन का हमें कुछ नहीं करना। उसके बाद आपके गेन और इंटरेस्ट इनकम है, तो ये ऐड करने वाला आइटम इतना ही है। आप क्या करोगे, इसका टोटल कर दोगे बाहर, 84 प्लस 16,800 प्लस 18,600 प्लस 18, तो ये आ रहा है 137,400। अब आप सिमिलरली लेस करोगे अगेन क्या, non cash and non operating items.
इसमें सिर्फ दो चीज है, एक तो आ रहा है gain on sale of investment, एक ये आ रहा है gain on sale of investment 12,000, फिर आ रहा है आपका इंटरेस्ट एंड डिविडेंड रिसीप्ट, दोनों भी मोटे मोटे आपके नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स हैं। तो ये कितना है 27,600, तो इसका टोटल आ जाएगा 39,600 और ये लेस होगा, माइनस होगा, इसलिए मैं इसे ब्रैकेट में दिखा दूँगा। बस इसको सॉल्व कर दो, आपका आ जाएगा operating profit before working capital changes. फटाफट से प्लस माइनस कर लेता हूँ, four lakh forty seven thousand, इसमें plus one thirty seven four hundred minus thirty nine six hundred, तो ये आ गया five forty four eight hundred, five forty four eight hundred. तो इस प्रकार से आपका सोल्यूशन हो जाएगा। तो, तो ये मोर और लेस काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था। चलिए अब हम लोग करेंगे अगला question, question number 11। I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 जो कि है पेज नंबर 5.96 पे। चलो फटाफट से मैं आपको दिखा देता हूँ क्वेश्चन नंबर 11। इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। कह रहा है from the following balance sheet of KBC limited as at thirty first March 2021 and additional information, calculate operating profit before working capital changes. तो आपको एक बैलेंस शीट दे रखी है, तो इंपॉर्टेंट चीजें आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो शेयर कैपिटल का अभी हमें कुछ करना नहीं, रिजर्व एंड सरप्लस दे रखा है तो नीचे जाके देखते हैं रिजर्व एंड सरप्लस में क्या दे रखा है। तो दोनों भी चीजें काम की दे रखी है। देखोगे एक आपको जनरल रिजर्व दे रखा है और दूसरा आपको सरप्लस दे रखा है, यानी कि कहीं ना कहीं इसमें आपको net profit before tax and extraordinary item भी कैलकुलेट करना है। ठीक है, दोनों भी चीजें आपको कैलकुलेट करनी है। That means इसमें पिछले लेक्चर का कॉन्सेप्ट भी अप्लाई हो जाएगा, पिछले लेक्चर का पॉइंट भी आपके लिए रिवाइज हो जाएगा। तो एक तो ये आइटम हो गया, फिर ट्रेड पेबल्स है, यहाँ पे काम का नहीं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस यहाँ पे अभी काम का नहीं, शॉर्ट टर्म प्रोविजन में प्रोविजन फॉर टैक्स आ रहा है, ये काम का है, ये काम का है और ये भी काम का है। इसके अलावा और क्या दे रखा है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में आपका देखोगे तो बढ़ रहा है ना, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट आपका बढ़ रहा है।
तो इसमें मैं क्या करूँगा, फिक्स्ड एसेट का एक अकाउंट बनवा दूँगा, क्योंकि यहाँ पे आपका फिक्स्ड एसेट का बैलेंस भी दे रखा है और डेप्रिसिएशन भी दे रखा है। तो एक काम करेंगे, इसमें हम लोग फिक्स्ड एसेट अकाउंट बना लेंगे। फिर आपको नॉन करेंट इन्वेस्टमेंट्स दे रखे हैं, वो कम हो रहे हैं, तो वो हमारे लिए यहाँ पे काम का नहीं, करंट एसेट्स आपका काम का नहीं। तो बस इतनी चीजें हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आपको डेप्रिसिएशन और बता रखा है, तो ये इन्फॉर्मेशन है, आपको निकालना है operating profit before working capital changes. ठीक है, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, आपको फिक्स्ड एसेट अकाउंट बना के दिखा देता हूं। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूं कि कैसे आपको फिक्स्ड एसेट अकाउंट बनाना है जब क्वेश्चन में आपको इंफॉर्मेशन दे रखी हो। तो सबसे पहले आपको ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंसेस दे रखे हैं फिक्स्ड एसेट के, तो ये मैं डाल देता हूं, तो टू बैलेंस बीडी और बाय बैलेंस सीडी। तो क्या क्या आपको दे रखा है इसमें बैलेंसेस, ओपनिंग देखना ध्यान से, 2020 ओपनिंग है, 2021 क्लोजिंग है, ध्यान से करेंगे। तो ओपनिंग है आपका seven lakh thirty thousand, closing है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। फिर आपको नीचे डेप्रिसिएशन की इंफॉर्मेशन दे रखी है, तो यहाँ पे डेप्रिसिएशन डाल देंगे, कितना है सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अकाउंट का टोटल आ रहा है eight lakh twenty five thousand. ठीक है, तो अब आप नोटिस करोगे कि मेरा बैलेंस यहाँ बच के आ रहा है, इस अकाउंट का बैलेंस यहाँ बच के आ रहा है। तो यहाँ बचने का मतलब क्या हो जाएगा, तो आपको लॉजिकली इंटरप्रेट करके चलना है। इसको हम बोल लेंगे परचेज, यानी ये आ जाएगा टू बैंक। टू बैंक कितना आ रहा है, नाइन्टी फाइव थाउजेंड आ रहा है शायद। ठीक है, ऑल दो ऑल दो इस क्वेश्चन में मैं बोलूँगा कि इसकी कोई आवश्यकता है नहीं, यहाँ पे इसका रोल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आउटफ्लो की दिखाया की तरह दिखाया जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में तो इसका कोई रोल नहीं है, लेकिन जब एक्चुअली एग्जाम के क्वेश्चन आएँगे तो वो फुल क्वेश्चन आएँगे, तो वहाँ पे आपको सारी चीजों को लेके चलना पड़ेगा, इसलिए मैंने आपको सारी चीजें कनेक्ट कराई। इस क्वेश्चन में तो हमारा सिर्फ इसका रोल है, हमें सिर्फ डेप्रिसिएशन लेके चलना है। ठीक है, लेकिन मैंने जानबूझ के आपको फिर भी इस क्वेश्चन में बनाया ताकि आपका दिमाग थोड़ा सा खुल पाए कि एक्चुअल जब क्वेश्चन आएगा तो आपको किस प्रकार से अपना दिमाग अप्लाई करना है। ठीक है, लॉजिकली सोचना है, मैं बार बार कहता हूँ रटना नहीं है, लॉजिकली सोचना है। ठीक है, तो इस अकाउंट में मैंने बनाया, इधर बैलेंस बचा तो मैंने इंटरप्रेट कर दिया, तो यहाँ बचने का मतलब ये लॉजिकली मेरे को लगता है परचेज होगा टू बैंक, हमने यहाँ पे डाल दिया। यहाँ पे इस क्वेश्चन में इसका वैसे कोई रोल नहीं है। ठीक है, आई बिलीव ये पॉइंट आपको समझ आ गया होगा। अब हम अपने काम पे आते हैं, एक्चुअली जो हमें करना है इस क्वेश्चन में।
तो हम लोग बनाएँगे या कैलकुलेट करेंगे calculation of operating profit before working capital changes. बिल्कुल वैसे ही बना रहा हूँ, दो रुपीस के कॉलम बना लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं पर्टिकुलर्स। अब इस क्वेश्चन में आपको net profit before tax and extraordinary item भी कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो फटाफट से कर लेते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लेंगे डिफरेंस इन सरप्लस। तो कितना डिफरेंस है सरप्लस में आप नोट्स टू अकाउंट्स में देखोगे तो सेवेंटी थाउजेंड से बढ़ रहा है। ओपनिंग वन लाख है, closing seventy one lakh seventy thousand है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ one lakh seventy thousand minus one lakh, ये आ रहा है सेवेंटी थाउजेंड। अब इसमें आपको क्या क्या चीजें करनी है, आ, अब आप नोटिस करोगे देखो रिजर्व बढ़ रहा है, जनरल रिजर्व चार लाख था ओपनिंग में, क्लोजिंग में वो पाँच लाख हो रहा है, यानी एक लाख से बढ़ रहा है। तो एक लाख से क्यों बढ़ रहा होगा? क्योंकि साल के दौरान हमने एक लाख रुपए रिजर्व में ट्रांसफर करे होंगे तभी एक लाख से बढ़ रहा होगा। तो आपको क्या इंटरप्रेट करना है कि एक लाख से मेरा बढ़ गया रिजर्व, तो साल के दौरान ट्रांसफर हुआ है रिजर्व में, तो ये आ रहा है वन लाख, ठीक है। ये कैसे निकाला मैंने, same five lakh minus one lakh, sorry minus four lakh, one lakh से तो बढ़ रहा है। अच्छा, और भी एक चीज है, इसमें प्रोविजन फॉर टैक्स दे रखा है ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंस, लेकिन इसके अलावा और कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी। तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था, जब प्रोविजन फॉर टैक्स का बैलेंस दे रखा हुआ है और कोई और इंफॉर्मेशन ना दे कि टैक्स कितना पे हुआ साल में या फिर प्रोविजन फॉर टैक्स कितना बनाया साल में, तो आप क्या इंटरप्रेट करते हो, आप बोलते हो कि जो ओपनिंग बैलेंस है वो साल के दौरान एक्चुअली पे हुआ होगा और जो क्लोजिंग बैलेंस है वो साल के दौरान नया प्रोविजन बनाया गया होगा। तो यहाँ पे हमको क्या लेना है, जो साल के दौरान नया प्रोविजन बनाया गया वो लेना है। तो हम बोलेंगे provision for tax made during the year, ठीक है। और यहाँ पे हम ले लेंगे क्लोजिंग बैलेंस, तो क्लोजिंग बैलेंस कितना है, वन लाख। चलो बस, और तो I think कोई आइटम है नहीं, तो ये आ गया, इसको टोटल करा तो मेरे पास आ गया answer two lakh seventy thousand. इसको मैंने बोल दिया net profit before tax and extraordinary item. तो ये तो लास्ट लेक्चर वाला पार्ट हो गया पूरा का पूरा। अब हमें यहाँ से कैलकुलेट करना है operating profit before working capital changes. तो उसके लिए हमको क्या लेना है, एक ही चीज लेके चलनी है, तो इसमें हम ऐड करेंगे non cash and non operating items. तो मजे की बात यह है कि इस क्वेश्चन में एक ही चीज है जो आपको लेके चलनी है, वो है depreciation on fixed asset 75,000, बस, और तो कुछ है नहीं इसमें। तो टोटल आ जाएगा 3,45,000। यही हो जाएगा मेरा operating profit before working capital changes. बस इस प्रकार से आपको निकालना होता है operating profit before working capital changes. ध्यान रखना ये कॉन्सेप्ट आगे जाके अप्लाई होगा। अभी तो हम टुकड़ों टुकड़ों में सारी चीजें पढ़ाओ में सीख रहे हैं, है ना। जब फुल क्वेश्चन करेंगे आगे के क्वेश्चंस पे आपके पूरे ऑपरेटिंग एक्टिविटी कैलकुलेट करने के क्वेश्चंस है, फिर आगे जाके आपके ऑपरेटिंग एक्टिविटी और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कैलकुलेट करने के क्वेश्चंस है, और फाइनली तो आपके जो एक्चुअली एग्जाम में आएँगे full fledged Cash Flow Statement. तो ये सारी चीजें जो आप एक एक करके सीख रहे हो ये आपको अल्टीमेटली आगे जाके अप्लाई करनी है। तो मैं आशा करता हूँ ये आपको क्लियर हो गया होगा, आप लोगों ने मेरे साथ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली होगी और आप अपने आप से इसको रिवाइज करोगे। मैं आपको अपने आप से करने के लिए कुछ क्वेश्चंस दे देता हूँ, इलस्ट्रेशंस देता हूँ। बेसिकली क्वेश्चंस तो मैंने आपको सारे करा दिए, तो आप अपनी किताब के इलस्ट्रेशंस कर लेना। <coughs> इलस्ट्रेशन नंबर एक इलस्ट्रेशन है बेसिकली 22, ठीक है, TS Grewal book latest edition, illustration number 222, एक बार अपने आप से कर लेना और इस पूरे कॉन्सेप्ट को अभी तक जो भी आपने सीखा इसको रिवाइज कर लेना। कंटिन्यूएशन में हम अगले क्लास में, अगले लेक्चर में इसी को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर चैनल Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें, हंसी खुशी रहें और एक दूसरे की मदद करते रहें और पॉजिटिव माइंडसेट से पढ़ाई करते रहें। मैं आपके साथ मिलूंगा Cash Flow Statement के नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए bye bye and take care.